जमीनी मामले को लेका जूटा मुकदमे में फसाने के दिया धमकी। जमीन मालिक ने पुलिस को दिया आवेदन। जमुई के जहाजा थाना शेत्र के बुडवा गाउं का मामला जहां पर आशिष भारती ने बताया कि मेरा परिवार के सदसे ने 1947 में एक जमीन खरीदी थी। उसके बाद हम लोग उस जमीन की देख रेक कर रहे थे। लेकिन 20 साल पूर्व हम लोग पूरा परिवार के साथ ज काम करवा रहे थे। जब विरोध किया गया तो अपनी पत्नी से दुष्कर्म केस करने की धमकी देता है। आसिस भारती ने बताया कि बुडवा में जितने भी खाली जमीन है सभी को बुडवा पंचायत के पंचायत समीती के द्वारा अवेद रूप से कपचा कर लिया गय में दादे जी के नाम से यह जमीन लिया हुआ 1947 में बुडवा ग्राम में यह अ खड़िया नाम है इसका 31 डिस्मील जमीन है इस जमीन पर तीन मेना पहले हमने नापी करके इसको खुटवाया था कल फूको साव पिता स्वर्गी सुगदेव साव ने आकर पांच अग्यात आ जब काम बंद करने के लिए बोले तो हमको गाली गलोज करते हुए धमकी दिया कि जान से मार देंगे छलखानी केस में फसाद देंगे यहां से भागो किसी भी तरह का अपनी घटना तुम्हारे साथ घट सकता है इसके बाद इसकी सुचना हमने थाना को दिया पहले भी उसका रिकोड रहा है कि अपने परिवार के साथ चलखानी का केस गरामीनों पर कर चुका है आज भी हमें पता चला है कि कोट में गया है चलखानी का केस करने बोलवा पंचात के अंदर जितने भी इस तरह के कारी होते हैं सभी लश्मन साब पिता किसुन साब के द्वारा पर इस तरह का किसी अनलीगल छड़खानी का के सो यह जमीन लूटने का काम किया जा रहा है अंचल में अभी जानकारी ने दिये थाना को सूचना दिये है रश्टेटू में सवर्गी नहरानलाल जो हमारे दादा जी है उनका नाम है और सर्वे सेटल्मेंट सर्वे जब हुआ था उसमें भी में भी वहां करमचारी के यहां दादा जी का नाम दर्जा यह जबरन कभजा किया जा रहा है दीन में हो रहा था दीन में हो रहा था जबरन किया जा रहा है पता चला है कि दो कटा किसी से सोधा भी किया है जो जिसमें लश्मन साव सामील है जी बी चुका है अपडेट खबरों को देखने के लिए देखके रहें खबर 365 निउस साथी लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें अपडेट